नमस्कार मेरा नाम है अमित परताप सिंग और आप देख रहे हैं जेमरी न्यूटूब चैनल की वैदर रिपोर्ट चक्रवाती तुफान रैमल का असर पच्छमी बंगाल में अच्छा खासा देखने को मिल रहा है रैमल के असर से पच्छमी बंगाल में बित्ती रात भारी बारिस होने से और 135 किलोमेटर परती घंटे की रपतार से हवाई चलने के कारण सोंबा की सुबै जन जीवन अस्थ वेस्थ हो गया वहीं सुरवाती रिपोर्ट में पता चला है कि इस चकरवाती तुफान ने बंगाल के सादर दीप और बंगला देश के खेपू पारा के बीच के तटी इलाकों पर भारी तबाई मचाई है रेमल से तटी इलाकों को हुई छती को साब तोर पर देखा जा सकता है जोपडियों की छत हवा में उड़ गई पेड उखड गए और बिजली के खंबे गिर गए जिस कारण कोलकत्ता साइत पच्मी बंगाल के कई हिस्सों में बिजली की आपूर्ती पर भायत हुई है चकरवात रेमल का आज भी असर देखने को मिल रहा है बंगाल के कुछ इलाकों में सोमबर सुबै से तुफान और भारी बारी जारी रही चकरवाती तुफान रेमल के पच्मी बंगाल और बंगला देश के टटो के टकराने के कारण कई घर गिर गए और मलमे में दबने की वज़े से काफी लोग घायल हो गए मौसम भाग के अनुसार चकरवाती तुफान के टकराने की परिक्रिया रविवार रात साड़े आठ बजे सुरू हुई थी तुफान ने संपतियों को भारी नुकसान पहुचाया है कई लाकों से जल भराव की खबरे मिल रही है जिसके कारण परभावित लोगों की मुश्कले और बढ़ गई है तुफान के कारण भारी बारिस हुई जो सौंबर सुबे वे जारी रही और घरोयों खेतों में भी पानी भर गया पच्वी बंगाल सरकार ने चक्रवाती तुफान के आने से पहले सम्विंदर सील इलाकों से करीबन दो लाख लोगों को सुरक्सित भार निकाल लिया सागर दीप, सुंदर बन और काक दीप सहीत दक्सिन 24 परगाना जिले से लोगों को मुख्य रूप से भार निकाला गया लोगों को भार निकालने से निच्चित रूप से अजारों जिंदकिया बच गई लेकिन संपत्ति को भारी नुकसान पहुच्या है तरवे दक्सिन 24 परगाना जिले और पूरी मेंदी नापूर जिलों में भारी नुकसान की सूचना है चरकवाती तुफान के कारण दिगगा, काक, दीप और जैन अगर जैसे इलाकों में बारिस होई और हमाई चली जो सोमवार को तेज हो गई आज किस वैदर रिपोर्ट में इतना ही, मिलते नई वीडियो में नई रिपोर्ट के साथ, तब तक देखते रे जैमडी न्यूटूब चैनल को और पाए हर खबर इदर